हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं क्लास टेंथ के चैप्टर सर्कल्स की एक इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम। इस प्रॉब्लम में आपको दिया हुआ है एक Triangle ABC जो कि एक सर्कल को circumscribe करता है। अब कोई ट्रायंगल अगर किसी सर्कल को circumscribe करे, इसका मतलब यह हुआ कि ट्रायंगल की वो तीनों साइड्स उस सर्कल की टेंजेंट्स होती है, जैसा कि इस फिगर में दिया हुआ है। ये Triangle ABC इस सर्कल को circumscribe कर रहा है और इस सर्कल का सेंटर है O। इस सर्कल की रेडियस है 4 सेंटीमीटर, ये आपको दी हुई है। और आपको दिया हुआ है ये जो साइड BC है इस ट्रायंगल की वो है 14 सेंटीमीटर। इस तरह से कि लाइन सेगमेंट CD जो है वो है 6 सेंटीमीटर और लाइन सेगमेंट BD है 8 सेंटीमीटर। तो ये सब आपको दिया हुआ है और आपको क्या फाइंड करना है, आपको फाइंड करना है length AC and length AB। जी हाँ, साइड AB और साइड AC की लेंथ आपको फाइंड करनी है। देखिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस क्वेश्चन में मैं एरिया ऑफ Triangle ABC निकालूंगा। अब किसी ट्रायंगल का एरिया निकालने के हमारे पास दो फॉर्मूला ही है। पहला फॉर्मूला हीरोन्स फॉर्मूला और दूसरा फॉर्मूला है half multiplied by perpendicular multiplied by base. तो ये दोनों फॉर्मूला ही मैं यहां पे यूज करूंगा। किस तरह से, आप देखिए, मैं यहां पे लिखता हूं, in given diagram DC is equal to EC। देखिए ये है लाइन सेगमेंट DC और ये है EC, ये इक्वल है दोनों। क्यों इक्वल है? क्योंकि यहां पे एक एक्सटर्नल पॉइंट C से इस सर्कल के ऊपर टेंजेंट ड्रॉ की गई है। तो दो टेंजेंट्स ड्रॉ की गई है, तो पहली टेंजेंट की जो लेंथ है वो है CD, इसमें CE भी लेंथ ऑफ द टेंजेंट है। तो ये दोनों लेंथ इक्वल होगी, ठीक है। बिल्कुल इसी तरह से यहां पे एक्सटर्नल पॉइंट है B, जिससे लेंथ ऑफ टेंजेंट बनी BF और BD, तो ये दोनों इक्वल होगी। ठीक इसी तरह से AE और AF भी दोनों इक्वल होगी, ये मैंने यहां पे लिखा है। अब इसमें जो CD है वो है 6 सेंटीमीटर, तो इसका मतलब CE भी 6 सेंटीमीटर होगा, मैं लिख देता हूं, ठीक है। बिल्कुल ठीक इसी तरह से BD 8 सेंटीमीटर है तो BF भी 8 सेंटीमीटर होगा, ठीक है। अब यहां देखिए AF और AE इक्वल है, बट ना तो आपको पता है कि AF क्या है, ना ही आपको AE के बारे में पता है। तो चलिए एज्यूम कर लेते हैं कि AF की लेंथ है x, तो इसका मतलब AF और AE दोनों ही x हो गए। मैं यहां पे मेंशन कर देता हूं, मैंने यहां पे लेंथ मेंशन कर दी है। अब मैं इस ट्रायंगल का सेमी पेरीमीटर निकालता हूं। सेमी पेरीमीटर को मैंने लेटर S से डिनोट किया है। किसी ट्रायंगल के सेमी पेरीमीटर का यह मतलब होता है कि उसकी तीनों साइड्स का जो मैग्नीट्यूड है, उनकी लेंथ है, उनको ऐड करो और डिवाइड कर दो 2 से। तो आपके सामने ये S का फॉर्मूला है, मैं यहाँ पे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करता हूं। अब इसको मैं सिंप्लीफाई करता हूं।
सिंप्लीफाई करने पे मुझे सेमी पेरीमीटर एस की जो वैल्यू मिली वो है x plus fourteen. अब मैं हीरोन्स फॉर्मूला अप्लाई करता हूं। यह है आपके सामने हीरोन्स फॉर्मूला Triangle ABC का एरिया निकालने के लिए। यहां पे भी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं। तो यह है एरिया ऑफ Triangle ABC, इसे मैं लेटर ए से डिनोट करता हूं। यहां पर ये जो लेटर एस है ये सेमी पेरीमीटर को डिनोट कर रहा है, इसकी वैल्यू है x plus fourteen. इसमें ये जो लेटर ए है इस ट्रायंगल की किसी एक साइड को डिनोट कर रहा है जिसकी वैल्यू है x plus eight. Letter B दूसरी साइड को डिनोट कर रहा है, उसकी वैल्यू है x plus six, और लेटर सी इस ट्रायंगल की तीसरी साइड को डिनोट कर रहा है और उसकी वैल्यू है फोर्टीन। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, हमें मिलेगा, हमें मिला area of triangle A is equal to square root of x plus fourteen multiplied by six multiplied by eight multiplied by x. इसको मैं यहीं पे छोड़ देता हूं। अब मैं इस ट्रायंगल का एरिया किसी और मेथड से निकालूंगा। कैसे? देखिए इस ट्रायंगल को देखिए, Triangle ABC. मैंने यहां पर ए और ओ को ज्वाइन कर दिया है, ओ और सी को भी ज्वाइन कर दिया है और ओ और बी को भी ज्वाइन कर दिया है। मैं ये कह सकता हूं कि ये Triangle ABC तीन ट्रायंगल्स में डिवाइड हो गया है। पहला ट्रायंगल है Triangle AOC, आप देख रहे हैं ये Triangle AOC। दूसरा ट्रायंगल है COB, ठीक है, और तीसरा ट्रायंगल है Triangle BOA। अगर मैं इन तीनों ट्रायंगल्स का एरिया निकाल लूं और उनको ऐड कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा? मुझे मिलेगा एरिया ऑफ Triangle ABC। अब सवाल यह उठता है कि मैं इन तीन ट्रायंगल्स का एरिया कैसे निकालूंगा। देखिए फॉर्मूला यूज करेंगे हाफ परपेंडिकुलर इनटू बेस। अब इस ट्रायंगल को देखिए जरा ध्यान से, Triangle AOC, इसमें जो OE लाइन सेगमेंट है वो साइड AC पर परपेंडिकुलर है। क्यों? क्योंकि ये जो लाइन सेगमेंट OE है ये है रेडियस और ये जो साइड AC है ये इस सर्कल के ऊपर टेंजेंट है, और आप जानते हैं रेडियस टेंजेंट के ऊपर परपेंडिकुलर होती है at the point of contact. Similarly OF भी परपेंडिकुलर है साइड AB पर और OD परपेंडिकुलर है साइड BC पर। OD के, OD का मैग्नीट्यूड है 4 सेंटीमीटर, तो OE भी 4 सेंटीमीटर होगा और OF भी 4 सेंटीमीटर होगा। तो चलिए कंसिडर करते हैं एरिया ऑफ Triangle AOC, वो होगा half multiplied by perpendicular 4 multiplied by base AC। मैं यहां लिखता हूं, यहां पे मैंने लिखा है एरिया ऑफ Triangle AOC जो कि ये half multiplied by perpendicular OE multiplied by base AC, और यहां पे मैंने वैल्यू सब्स्टिट्यूट की है। ठीक इसी तरह से बाकी दो ट्रायंगल्स का एरिया भी फाइंड किया जा सकता है, और वो है, तो आपके सामने है बाकी दो ट्रायंगल्स का एरिया, ये यहाँ पे वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दी है। अब इन तीनों ट्रायंगल्स के एरिया को हम ऐड करेंगे। देखिए ये तीनों ट्रायंगल्स का एरिया मैंने ऐड कर दिया है जो कि इक्वल है एरिया ऑफ Triangle ABC के, बड़े वाले ट्रायंगल के, और इनकी वैल्यूज मैंने यहाँ सब्स्टिट्यूट कर दी है। हम ये देखते हैं कि इन तीनों ट्रायंगल्स के एरियाज की जो वैल्यूज है इसमें वन बाई टू और फोर ये कॉमन लिया जा सकता है, तो कॉमन लेते हैं। मैंने यहाँ पे वन बाई टू और फोर कॉमन ले लिया है, अंदर टर्म्स रह गई है x plus six, x plus eight और फोर्टीन। इनको और सिंप्लीफाई करते हैं तो हमें मिलेगा four times x plus fourteen. जी हाँ, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल की वैल्यू क्या आई? Four times x plus fourteen. और यहां पर एरिया ऑफ ट्रायंगल की वैल्यू क्या थी? ये जो सामने आपके है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों वैल्यूज, ये दोनों इक्वल है। तो चलिए इन दोनों को इक्वेट करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं और x की वैल्यू फाइंड करते हैं। ये दोनों वैल्यूज को मैंने इक्वेट किया। अब यहां पर क्या है, लेफ्ट हैंड टर्म जो है वो स्क्वायर रूट में है और राइट हैंड टर्म नहीं है, तो दोनों को स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं, हमें मिलेगा। स्क्वायरिंग बोथ साइड्स किया, यहां पे लेफ्ट हैंड साइड में तो स्क्वायर रूट खत्म हो गया, राइट हैंड साइड में फोर का स्क्वायर बन गया सिक्सटीन और एक्स प्लस फोर्टीन का स्क्वायर हो गया एक्स प्लस फोर्टीन स्क्वायर। और सिंप्लीफाई किया जा सकता है, देखिए एक्स प्लस फोर्टीन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे पावर से वन रह जाएगी, एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, और फिर यहाँ पे टू भी कैंसिल होगा, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स। इसको सिंप्लीफाई करके हमें मिलेगा three x is equal to x plus fourteen. इसे और सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें मिलेगा two x is equal to fourteen और एक्स की वैल्यू आएगी सेवन। अब देखिए आपके सामने क्या आया, एक्स की वैल्यू सेवन। इस ट्रायंगल को ध्यान से देखिए, यहाँ पे ये जो वेरिएबल एक्स है इसकी वैल्यू आ गई सेवन सेंटीमीटर। मैं यहाँ पे लिख देता हूं, मेंशन कर देते हैं, ये भी सेवन सेंटीमीटर है और ये भी सेवन सेंटीमीटर है। ऐसा करने से क्या हुआ, ये जो साइड ए बी है इसकी लेंथ कितनी हो गई, जो x प्लस एट था वो बन गया सेवन प्लस एट, जिसे हम बोलते हैं फिफ्टीन सेंटीमीटर। और ये साइड ए सी है ये बन गया seven plus six thirteen centimetre. तो इस तरह से हमें इस ट्रायंगल की दोनों साइड, साइड ए बी और साइड ए सी मिल चुकी है।